हेलो दोस्तों, कैसे आप सभी? उम्मीद करता हूँ बढ़िया होंगे। Welcome to World Today Scoop. आज हम लोग बात करेंगे Roger Federer के रिटायरमेंट के बारे में। दोस्तों, सबसे बड़े प्लेयर, सबसे बड़े स्पोर्ट्समैन मेरे हिसाब से तो आज रिटायर हो चुके हैं Roger Federer. उनसे बड़ा नाम वर्ल्ड ऑफ sports में आपको नहीं मिलेगा। क्या प्लेयर थे, और ये फोटो देखिए दोस्तों, ये फोटो बयां करती है कि कितने महान प्लेयर थे और क्या साफ दिल के आदमी है। ऐसा वही आदमी रो सकता है दोस्तों जो बहुत साफ और नेक दिल का हो, और वो थे Roger Federer. कैसे उनके ओपोनेंट, उनके सबसे बड़े राइवल Rafeal Nadal भी उनके लिए रो रहे हैं। इसी से साबित होता है कि कितने महान प्लेयर हैं वो लोग। और वर्ल्ड ऑफ sports के लिए बहुत बड़ा झटका है, बहुत बड़ा लॉस है कि Roger Federer अब नहीं खेलेंगे, क्योंकि इनसे बड़ा एम्बेसडर स्पोर्ट को नहीं मिला आज तक। मेरे हिसाब से तो सबसे बड़े प्लेयर आप आर्ग्यू कर सकते हो कि Cristiano Ronaldo हैं, लियोनेल मेसी हैं, या खुद Rafeal Nadal हैं, या और भी कोई कोई प्लेयर, माइकल जॉर्डन हैं, विराट कोहली हैं, तो कोई बोलेगा Sachin Tendulkar हैं, लेकिन मेरे हिसाब से सबसे बड़े प्लेयर, सबसे महान प्लेयर पूरे वर्ल्ड ऑफ sports में तो Roger Federer ही थे। क्या कैरी करते थे दोस्तों अपने आप को on and off the field, कभी कंट्रोवर्सी में नहीं रहे। क्या ज़बरदस्त प्लेयर थे, उतने ही अच्छे थे देखने में। जब उनको देखते थे कोर्ट पे तो उनको देखते रह जाते थे। उनको ट्रिब्यूट है दोस्तों आज का ये वीडियो। आ, मेरे लिए बहुत इमोशनल मोमेंट था जब उनका वीडियो बाहर आया। आ, बहुत सारे sports चैनल ने उसको शेयर किया था अपने फेसबुक पेज पे, और मैंने यूट्यूब पे भी देखा कि कैसे वो रो रहे थे। बहुत ही इमोशनल मोमेंट था। आप समझ सकते हो कि जब सचिन भी रिटायर हुए थे तो आप लोग को जैसा फील हुआ होगा, मेरे को जैसा फील हुआ था वैसा ही फीलिंग थी दोस्तों। इतने बड़े प्लेयर का रिटायरमेंट लेना बहुत ही इमोशनल मोमेंट हो जाता है। मेरा आजकल बहुत टाइट स्केड्यूल चल रहा है, फिर भी मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि Roger Federer से बड़ा प्लेयर तो दोस्तों हो ही नहीं सकता है। उनका रिटायरमेंट लेना अब वर्ल्ड ऑफ sports को बहुत बड़ा झटका है, बहुत बड़ा लॉस है। आप ये फ़ोटो से समझ सकते हैं कि क्या प्लेयर थे वो। मतलब ऐसे रोना आप किसी को आपने नहीं देखा होगा। बहुत ही Legendary Players थे। इनका मैच मैंने सबसे पहली बार देखा था दोस्तों, 2009 की बात है। Wimbledon फाइनल चल रहा था, Andy Roddick versus Roger Federer हो रहा था, और Roger Federer ने क्या शानदार जीत दर्ज की थी। एंडी रॉडिक बहुत अच्छे खेल रहे थे उस मैच में, पाँच सेट मैच चला और Roger Federer ने Wimbledon टाइटल उठाया। 2009 की बात होगी शायद। तो उस समय से मैं उनको फॉलो कर रहा हूँ और क्या शानदार प्लेयर थे दोस्तों। उनकी बैक हैंड, फोर हैंड कितना ईज से खेलते थे। आप एक प्लेयर को कैसे जज करते हो कि आप वो आप देखते हो कि कितने ईजिली वो खेलता है कोई शॉट, या कितना ईजिली वो आ, खेल को मैनेज कर पाता है। वही Roger Federer में क्लास थी दोस्तों। ऐसा ही नहीं कि वो मेहनत नहीं करते थे कोर्ट पे, लेकिन लगता नहीं था, एफर्टलेस लगता था उनका हर एक स्टाइल, हर एक चीज़। और कितने हम्बल थे दोस्तों। आप उनका इंटरव्यूज़ कोई भी निकाल लो, कितनी हम्बली बात करते थे, क्या एम्बेसडर थे।
स्विट्ज़रलैंड के लिए और वर्ल्ड ऑफ Tennis के लिए। सब लोग जानते थे उनको, डेविड बेकम से लेके हर लोग, Sachin Tendulkar, सब लोग Wimbledon देखने जाते थे, सिर्फ Roger Federer के लिए ही जाते थे दोस्तों। क्या ज़बरदस्त प्लेयर थे, उनका रिटायरमेंट लेना, ऐसा उनके राइवल का उनके लिए रोना, Rafeal Nadal को भी क्रेडिट जाता दोस्तों। जितनी तारीफ़ किया जाए ये दोनों आदमी की उतनी ही कम है। क्या प्लेयर है दोनों, क्या आपको सिखाते हैं कि आप कितने अच्छे हो सकते हो। दोनों राइवल हो के भी कितना प्यार है, कितना रिस्पेक्ट है एक दूसरे के लिए। आप बहुत कुछ सीखने के लिए दोस्तों, मैं क्या बोलूँ, आप देख ही सकते हो कि इनका जाना बहुत मुश्किल है। मतलब मेरे लिए और भी कुछ बोलना और सोच के बोलना, आ, कुछ इधर उधर मैं बोल दूंगा, एक ही लाइन को रिपीट करूंगा शायद, लेकिन आप सोचो, इमोशंस देखो दोस्तों, आप फील कर सकते हो। अगर आप भी Roger Federer फ़ैन हो तो आपको भी लगेगा कि ये तो पता ही था कि रिटायरमेंट ले सकते हैं अब, क्योंकि बहुत दिनों से Tennis की दुनिया से दूर थे। लास्ट ईयर कोई ग्रैंड स्लैम भी नहीं खेला था इन्होंने, इस साल भी नहीं खेला था, तो ये तो पता ही था कि ऑन द कार्ड से उनका रिटायरमेंट, लेकिन अब रिटायरमेंट ले लेना बहुत ही बुरी खबर है आ, हमारे फैंस, हमारे जैसे फैंस के लिए। तो एक और प्लेयर ने आज रिटायरमेंट ली है, वो भी बहुत ही शानदार प्लेयर थी अपनी स्पोर्ट में, उनका नाम है Jhulan Goswami. तो उन पर बात करेंगे अब दोस्तों, कैसे Jhulan Goswami भी रिटायर हो चुकी हैं अब, तो उस पर बात होगी कि Jhulan Goswami इतनी बड़ी लेजेंड और इतनी बड़ी प्लेयर दोस्तों, उनके बारे में बात करते हैं। तो Jhulan Goswami को आप देख सकते हैं दोस्तों अपने स्क्रीन पर, Lords में उनका रिटायरमेंट मैच हुआ है। क्या ज़बरदस्त मैच था आज, बहुत ही अच्छा खेला उन्होंने, लास्ट ओवर में विकेट भी ली, उनको बहुत अच्छा गार्ड ऑफ ऑनर दिया इंग्लैंड की टीम ने और वो हाईली डिजर्व करती हैं दोस्तों। क्या एम्बेसडर थी इंडिया के लिए, इतने सालों तक सर्व किया इंडिया को, 200 से प्लस ओडीआई मैचेस खेले इन्होंने। सबसे ज़्यादा विकेट आपको बता दूं मैं Women's Cricket में इसी लेजेंड प्लेयर ने लिए हैं। और सुनने में आ रहा है कि ईडन गार्डन्स में एक स्टैंड उनके नाम होगा, होना भी चाहिए, इतनी बड़ी सर्विसेज हैं उन, उनकी देश के लिए। आ, उनके ऐसा प्लेयर अभी तक इंडिया नहीं खोज पाया है। मिताली राज के बाद तो आपको प्लेयर मिल रही है हरमनप्रीत कौर और स्मृति मंधाना, लेकिन Jhulan Goswami का रिप्लेसमेंट खोजना थोड़ा मुश्किल होगा, क्योंकि इंडिया में लोग ज़्यादातर बैटर ही बनना चाहते हैं, पेस बॉलर तो कोई बनना नहीं चाहता, खासकर Women's Cricket में भी अभी भी यही सीन है। रेणुका ठाकुर अच्छा कर रही हैं, लेकिन Jhulan Goswami का बूट फिल करना बहुत बड़ी बात होगी दोस्तों। बहुत ही लेजेंडरी प्लेयर थी। इंडिया को अगर लस्टी ब्रोस चाहिए था तो वो आके बैटिंग भी करती थी और अच्छी हिटर भी थी ये Women's Cricket में। तो बहुत बड़ा प्लेयर दो रिटायर हुआ है, एक Roger Federer और Jhulan Goswami. आप स्केल पे अलग अलग बात कर सकते हो, लेकिन Jhulan Goswami अप, अपने फील्ड में बहुत बड़ी प्लेयर थी। उनका भी जाना Women's Cricket के लिए एक झटका है, क्योंकि एम्बेसडर होते हैं दोस्तों, ऐसे प्लेयर्स एम्बेसडर होते हैं, इनका नाम होता है पूरी दुनिया में, और उन्हीं में से ऐसी प्लेयर Jhulan Goswami. अब बात करते हैं दोस्तों कि इंडिया ऑस्ट्रेलिया के मैच के बारे में।
अब बात करते हैं दुनिया दोस्तों वही इंडिया ऑस्ट्रेलिया के मैच के बारे में। इंडिया ऑस्ट्रेलिया में यही हो रहा है दोस्तों, जो सेकंड बैटिंग करी वो जीत रही है। सेकंड बैटिंग का एडवांटेज होता ही है टी ट्वेंटी मैच में, आप जो भी कह लो। तो सेकंड बैटिंग खासकर आठ ओवर की हो जाए तो वो फेवर करती है। इंडिया की प्रॉब्लम दोस्तों टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में उनकी बॉलिंग होने वाली है, बैटिंग उनकी ठीक है। बैटिंग बस क्लिक करने की बात है, अगर किसी दिन नहीं चली तो अलग बात है, लेकिन ज़्यादातर बॉलिंग में ही प्रॉब्लम है इंडिया को। पाकिस्तान की बैटिंग में प्रॉब्लम है, जैसे पाकिस्तान की मिडिल ऑर्डर क्लिक नहीं कर रही है। शान मसूद का इंक्लूजन उनके लिए अच्छा है, जैसा कि मैंने आपको पहले बोला था कि उनका इंक्लूजन अच्छा हो सकता है क्योंकि वो प्रॉपर बैटर हैं, तो उनका इंक्लूजन अच्छा है पाकिस्तान के लिए। और भी बैटर्स उनको खोजने पड़ेंगे, खुशदिल शाह, इफ्तिखार अहमद और आसिफ अली की जगह, लेकिन उनका इंक्लूजन पाकिस्तान के लिए अच्छी News है। पाकिस्तान की बॉलिंग में कोई बुरी बात नहीं है, वो अच्छा बॉलिंग करते हैं। उनके मेन बॉलर्स नहीं खेल रहे हैं अभी, शाहीन शाह और शादाब खान दोनों बाहर हैं, तो इसलिए उनको प्रॉब्लम आ रही है। ऑस्ट्रेलिया रेडी लग रही है दोस्तों, जैसे कि हमेशा लगती है, कोई भी टूर्नामेंट में आप ऑस्ट्रेलिया को डिस्कार्ड नहीं कर सकते, तो वो अच्छी लग रही है। इंडिया की सीरीज़ जो साउथ अफ्रीका से होगी वो भी अच्छी होगी, तो वो भी देखने में मज़ा आएगा। तो दोस्तों यही था आज के वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please like this video. Roger Federer fan के लिए, उनके लिए मैं एक ही चीज़ कहना चाहूँगा कि आपको बहुत प्राउड फील होना चाहिए कि आप Roger Federer के फ़ैन थे और उन्होंने क्या सर्विस दी इतने दिनों तक। थैंक यू दोस्तों, please like this video and subscribe to channel. Thank you.